Hello everyone, आज का हमारा topic B A B S C first year second sem exercise 7.2 ordinary differential equation. Ordinary differential equation के अंदर हम अपने क्वेश्चन 5 तक कंप्लीट कर चुके हैं। आज देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6। तो क्वेश्चन नंबर 6 हमारे पास क्या है, चेहरे पर एक प्यारी सी स्माइल के साथ चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 6। तो d x upon x square minus y square minus z square is equal to d y upon two x y is equal to d z upon two x z. ये हमारे पास एक Differential Equation दे रखी है, Simultaneous Differential Equation. इसका हमें सॉल्यूशन फाइंड करना है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर 1, ठीक है। अब देखो यहाँ से इसको सोल्व करने के हमने दो मेथड किए हैं, ठीक है जी। तो अब देखो यहाँ से हमारे पास सोल्व करना यहाँ से आसान दिख रहा है मुझे लास्ट टू मेंबर से, ठीक है। तो taking last two members of equation 1, आप लास्ट टू मेंबर्स कहो या लास्ट टू फ्रैक्शंस कहो, ठीक है जी, कोई इशू नहीं है। तो बात करते हैं यहाँ से dy upon two x y is equal to d z upon two x z. अब two x two x cancel out हो जाएंगे तो बचेगा क्या हमारे पास, d y upon y is equal to d z upon z. अब बात करते हैं यहाँ पे इंटीग्रेशन की, तो ऑन इंटीग्रेटिंग वी हैव, तो इंटीग्रेशन अप्लाई करेंगे तो d y upon y is equal to integration d z upon z, तो इंटीग्रेशन आएगा यहाँ पे log y is equal to log z plus के एक कांस्टेंट log c one. अब log c one को आप यहाँ पे लगा सकते हो, log c one को आप यहाँ पे लगा सकते हो, ठीक है जी। तो ऐसा करने से हमारे पास जो आंसर का डिफरेंस आ जाए वो थोड़ा सा, वो डिफरेंस भी हम खत्म कर सकते हैं, क्योंकि जो वन बाई सी वन होगा उसको फिर से हम सी वन चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो घबराना नहीं है। तो यहाँ से हमारे पास log y is equal to log z c one, तो यहाँ से y is equal to z c one, इसको नाम देते हैं हम इक्वेशन नंबर 2 का। तो हमारे पास यहाँ से एक सॉल्यूशन आ चुका है इसका, ठीक है जी। अब बात करते हैं दूसरे सॉल्यूशन की। तो दूसरा सॉल्यूशन हमारे पास कैसे आएगा, अब तो हम कोई पिक भी नहीं कर सकते, तो अब क्या करेंगे, अब मल्टीप्लायर चूज करेंगे, ठीक है जी। तो मल्टीप्लायर क्या चूज करेंगे, चूज मल्टीप्लायर चूज करें, यहां से हम क्या चूज कर सकते हैं, x, और यहां पे हम अगर इसके y से मल्टीप्लाई कर दें तो ये वाई स्क्वायर बनेगा, एक वाई स्क्वायर हमारे पास यहाँ पे है, तो मल्टीप्लाई चूज करते हैं यहाँ पे x y z as multipliers.
ये हमने मल्टीप्लाई चूज कर लिए हैं, ठीक है। तो अब यहाँ से कुछ इंटरेस्टिंग सा होने वाला है। तो ये हमारे पास d x upon x square minus y square minus के z square is equal to d y upon two x y d z upon two x z is equal to x की मल्टीप्लाई डी एक्स के साथ प्लस वाई की डी वाई के साथ प्लस जेड की डी जेड के साथ। तो एक्स की मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ पे, तो x square minus y square minus के जेड स्क्वेयर, यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं वाई की तो टू एक्स वाई स्क्वेयर, यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे जेड की तो टू एक्स जेड स्क्वेयर। तो ये हमारे पास बनेगा x d x plus y d y plus के जेड डी जेड। अब देखो यहाँ पे हमारे पास जीरो तो बनने का चांस नहीं है कि जीरो बना सके हम नीचे, तो हम कुछ और बनाते हैं। मैंने आपको बताया था कि हम टाइप ऐसे बनाएंगे जहाँ पे नीचे फंक्शन हो और ऊपर उसका डेरिवेटिव, ठीक है जी, हम ऐसे टाइप बना सकते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ से हमारे पास x x x x common दिख रहा मुझे, तो मैंने क्या किया, x कॉमन निकाल दिया, अंदर बचेगा हमारे पास x square minus y square minus z square plus two y square plus two z square, ठीक है। तो x d x plus y d y plus z d z upon x, यहाँ पे x square minus y square plus two y square, तो बनेगा प्लस के वाई स्क्वेयर प्लस के जेड स्क्वेयर, ठीक है जी, ये हमारे पास हो गया। तो अब देखो मैं यहाँ से ऊपर कुछ डेरिवेटिव दिख रहा है इस फंक्शन का, एक्स स्क्वायर डेरिवेटिव कितना होता है एक्स के रिस्पेक्ट में, टू एक्स। तो यहाँ पे अगर टू आ जाए, यहाँ पे टू आ जाए, यहाँ पे टू आ जाए, तो हम जो क्वेश्चन सोल्व करेंगे वो आसान हो जाएगा, हाँ जी। तो यहाँ पे x है बट इस x को भी हटाना पड़ेगा, तो हम क्या करते हैं, जो ये हमारे पास इक्वल में चल रहा है फ्रैक्शन, तो यहाँ से किसी एक को ले लेते हैं, ठीक है जी। आप चाहो तो इसको ले सकते हो d y by d two x y को, आप चाहो तो इसको ले सकते हो, ठीक है, ये आपकी चॉइस है। चलिए हम ले लेते हैं यहाँ पे, इसको ले लेते हैं d z upon two x y z, तो d z upon two x z, तो यहाँ से x से तो x कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, आपकी चॉइस है, आप इसको भी ले सकते हो, इसको लेंगे तो आंसर डिफरेंट आएगा, इसको लेंगे तो आंसर डिफरेंट आएगा, ठीक है, बट हमारा जो आंसर होगा वो राइट आंसर होगा, करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, चाहे आंसर कुछ भी आए। तो ये हमारे पास है जी, x से x कैंसिल आउट हो जाएगा, जो ये टू है इस टू को मैं यहाँ भेज दूं तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, d z upon z, two के अंदर मल्टीप्लाई की two x d x plus two y d y plus two z d z, और डिवाइड बाई हमारे पास बनेगा x से तो x कैंसिल आउट हो चुका है, x square plus y square plus के जेड स्क्वेयर। अब क्या करते हैं यहाँ पे इंटीग्रेशन, On integrating we have, integration करेंगे तो d z upon d z तो हमारे पास बनेगा जी ये log z, ठीक है, इज इक्वल टू, अब नीचे फंक्शन है ऊपर डेरिवेटिव है तो हमारे पास क्या बनता है log x square plus y square plus z square, ठीक है जी। अब बारी आई सी वन की, तो log सी वन आप यहाँ भी लगा सकते हो, log सी वन आप यहाँ भी लगा सकते हो। चलिए मैं यहाँ लगा देता हूँ log सी टू, ठीक है, क्योंकि सी वन हम यहाँ यूज कर चुके हैं, यहाँ पे हमने नाम दिया दूसरा सी टू। तो ये बनेगा हमारे पास log c two z log x square plus y square plus के जेड स्क्वायर। तो एंटी लॉग लेंगे बोथ साइड, तो हमारे पास क्या बनेगा ये सी टू जेड। तो मैं इसको चलो यहाँ लिख देता हूँ c two z is equal to x square plus y square plus के जेड स्क्वायर, और इसको नाम देते हैं इक्वेशन नंबर थ्री का। अब हमारे पास इक्वेशन टू है और इक्वेशन थ्री है, तो equation two and three together form the complete solution of equation one. तो इक्वेशन टू और थ्री हमें क्या देंगी, कंप्लीट सॉल्यूशन देंगे, ठीक है जी। ये हमारा कंप्लीट क्वेश्चन हो गया, जल्दी से नोट कीजिए, फिर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। आंसर का मैंने आपको पहले बता दिया है कि आंसर यहाँ पे मैच करे जरूरी नहीं है, ठीक है। कभी आप फिर नीचे कमेंट में कहो कि सर हमारा आंसर तो मैच ही नहीं करता, आपने कुछ और करवा दिया, तो उसके लिए मैं पहले बता रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। इंटीग्रेशन के अंदर और डिफरेंशिएशन के अंदर आंसर हमारा मैच करे जरूरी नहीं होता, वो डिपेंड करता है कि हम फॉर्मूला कौन सा अप्लाई करते हैं। तो इसके बाद हमारे पास next question, question number seven. वैसे तो क्वेश्चन सभी आसान है ये, बट मैं आपके लिए क्वेश्चन सभी करवा रहा हूँ ये, ठीक है, ताकि आपको किसी भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम ना आए, वरना सोचने का काम तो आपका है। वैसे d y upon two y four minus के x cube y is equal to d z upon nine z x cube minus के वाई क्यूब, ये हमारे पास स्टेटमेंट। तो इसको सोल्व कैसे करेंगे भाई, सबसे पहला काम क्या करेंगे, इसको इक्वेशन नंबर वन लेट कर लेंगे। अब देखो यहां से सोल्व करना हमारे लिए आसान है कि मुश्किल है, कैसे सोल्व कर सकते हैं इसको। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ से अगर मल्टीप्लाई चूज कर ले, देखो यहाँ से हमारे पास कुछ दिख रहा है, वाई क्यूब एक्स माइनस के टू एक्स की पावर फोर, ठीक है। अगर एक्स यहाँ से कॉमन निकाल दे, वाई यहाँ से कॉमन निकाल दे, तो इसको मैं कुछ ऐसे लिख सकता हूँ, d x upon x into y cube minus के two x cube, d y upon y यहाँ से कॉमन निकाल लेंगे तो two y cube minus के x cube is equal to d z, यहाँ से कॉमन है नहीं कुछ, nine z x cube minus के वाई क्यूब। अब देखो यहाँ से हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई चूज करेंगे, मल्टीप्लाई वन बाई एक्स, ये एक्स गायब हो जाएगा, वन बाई वाई करेंगे तो ये गायब हो जाएगा, तो यहाँ से गायब होने से हमें कुछ मिलता है वाई क्यूब और टू वाई क्यूब, तो ये हमारे पास कैंसिल भी नहीं हो रहा, ठीक है जी, थ्री वाई क्यूब बन जाएगा। ये हमारे पास माइनस टू एक्स क्यूब है, ये माइनस के थ्री वाई क्यूब हो जाएगा, ठीक है। चलिए हमारा काम यहाँ से हो जाएगा आसान। Choose one by x one by y as multipliers. हमने देखो अभी नेक्स्ट वाला चूज नहीं किया, लास्ट वाला वो चूज करेंगे अभी, ठीक है, वो इनको देख के चूज कर लेंगे हमारे पास बचता क्या है, ठीक है, ताकि हमें फिर प्रॉब्लम ना आए। तो d x upon x y cube minus के two x cube is equal to d y upon y two y cube minus x cube is equal to d z upon nine z x cube minus के y cube is equal to one by x d x plus के one by y d y, ठीक है जी। पहले इन दो को ऑपरेट करते हैं, यहाँ पे वन बाई एक्स यहाँ हो जाएगा, वन बाई एक्स यहाँ करेंगे तो एक्स एक्स कैंसिल आउट, तो बचेगा यहाँ पे वाई क्यूब माइनस के टू एक्स क्यूब, ये बचेगा हमारे पास प्लस के two y cube minus के एक्स क्यूब, ठीक है। अब बारी आती है लास्ट वाले की, तो इनको देखो पहले यहाँ बनता क्या है, वाई क्यूब प्लस के टू वाई क्यूब, ये बनता हमारे पास थ्री वाई क्यूब, ठीक है, क्या बनता है थ्री वाई क्यूब। क्या यहाँ पे थ्री वाई क्यूब बनता है, यहाँ पे नाइन वाई क्यूब बनता है, तो हमें इसको थ्री से डिवाइड करना पड़ेगा और ये जेड भी हटाना पड़ेगा हमें यहाँ से, ठीक है। तो थ्री वाई क्यूब यहाँ माइनस का है, थ्री वाई क्यूब यहाँ प्लस का है, ठीक है, कैंसिल आउट हो जाएगा, और थ्री एक्स क्यूब माइनस का है, यहाँ प्लस का कैंसिल आउट हो जाएगा। तो दो हमारा थर्ड मल्टीप्लायर होगा वो हमारे पास क्या हो जाएगा जी, वन बाई थ्री जेड, ठीक है। तो plus one by three z d z, ठीक है, ये काम हो गया हमारे पास, ओके जी। तो यहाँ से क्या करते हैं, अब बचेगा हमारे पास प्लस के three time x cube minus के थ्री टाइम वाई क्यूब। अब देखो हमारे पास ये नीचे जीरो बन जाएगा, नीचे हमारे पास जीरो बन गया, ठीक है जी, ये जीरो बन गया तो therefore one by x d x plus one by y d y plus one by three z d z is equal to zero. Now integrating we get, integration करने पे हमें क्या मिलेगा यहाँ से, वन बाई एक्स का integration log x d x and log x plus के log y plus के one by three log z is equal to log c one. तो ये हमारे पास बन जाएगा log x plus log y plus one by three है, ये जाएगी पावर ऊपर, m log n क्या होता है, log n की पावर m, ठीक है जी, is equal to log c one. तो log अप्लाई करेंगे यहाँ पे, log x y z की power one by three is equal to log c one, और यहाँ से हमारे पास आएगा ये एक्स वाई जेड की power one by three is equal to c one. इसको नाम देते हैं इक्वेशन नंबर टू का। एक सॉल्यूशन हमारे पास आ चुका है। अब बात करेंगे इसके नेक्स्ट सॉल्यूशन की। तो नेक्स्ट सॉल्यूशन में सोचना पड़ेगा कि सॉल्यूशन निकाल कैसे सकते हैं यहाँ से, कि कोई और मल्टीप्लाई चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो कोई और मल्टीप्लाई सोचते हैं, अगर हम चूज कर सकते हैं ऐसा तो हमारा काम आसान हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास एक्स वाई जेड, अगर यहाँ पे एक्स की मल्टीप्लाई कर दें तो x square y cube minus के टू एक्स फोर, नहीं, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, फ्रैक्शन को लेकर कोशिश करते हैं सोल्व करने की, ठीक है। Now taking first two fractions, इनसे कोशिश करते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई करके हमारे पास कुछ बन जाएगा तो शायद, ठीक है। अदरवाइज फिर हम मल्टीप्लाई सोचेंगे, टू एक्स की four is equal to d y upon two y four minus के एक्स क्यूब वाई, ये हमारे पास है। तो करते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई, तो ये हमारे पास बनेगा टू वाई फोर माइनस के x cube y d x is equal to y cube x minus के two x four y two x four d y, ठीक है जी, इतना काम हो गया हमारे पास। इसके बाद हम यहाँ से कुछ ऐसा बनाने की कोशिश करते हैं कि हमारे पास क्या बन जाए, डेरिवेटिव बन जाए, then that is product rule apply हो जाए, first function as it is derivative second plus second as it is derivative first. तो इस टाइप का बनाने के लिए हमें dy की वैल्यू चाहिए एक साइड, dx के लिए दूसरी साइड चाहिए। तो हमारे पास टू वाई की फोर है, तो क्या करते हैं इसको divide by x cube y cube, इसको एक्स क्यूब वाई क्यूब से डिवाइड करते हैं तो हमारे पास क्या बनेगा ये टू वाई माइनस के y, x cube y cube से डिवाइड करेंगे तो ये बनेगा हमारे पास one by y square d x upon में एक्स क्यूब, ठीक है। एक्स क्यूब से डिवाइड करेंगे तो x cube term as it is रहेंगे, वाई क्यूब से डिवाइड करेंगे तो एक टर्म कैंसिल आउट हो गया, एक बचा हमारे पास। एक्स क्यूब से डिवाइड किया खत्म, वाई क्यूब से डिवाइड किया इसको तो वाई स्क्वायर बचा, इज इक्वल टू सेम यहाँ पे करेंगे, वाई क्यूब से वाई क्यूब कैंसिल, ये बनेगा हमारे पास one by x square minus के two time x upon y cube d y. इसको कर दिया हमने सेपरेट अलग अलग, ठीक है। तो अब यहाँ से हमें टर्म्स को एक साथ करना पड़ेगा, डी एक्स को एक साथ, डी वाई को एक साथ। तो यहाँ से हमें two y upon x cube d x, ठीक है जी, y is is derivative this, तो यहाँ से हमारे पास ये टर्म आनी चाहिए माइनस के one by x square d y is equal to, ये टर्म उस साइड जाएगी तो one by y square d x minus के two x upon y cube d y, ठीक है जी, वाई क्यूब डी वाई यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो ब्रैकेट नहीं आएगी वहाँ पे क्योंकि वो इसी के साथ है। ये हमारे पास हो गया। अब देखते हैं यहाँ पे हमारे पास क्या फंक्शन बनता है, क्या हमारे पास डेरिवेटिव बनता है। तो देखो यहाँ से अगर मैं इसको y को ले लूँ फर्स्ट फंक्शन, तो सेकंड डेरिवेटिव हमारे पास x, x का डेरिवेटिव हो गया हमारे पास, ठीक है जी। अब first function as it is minus के वन बाई एक्स स्क्वायर, तो ये हमारे पास डेरिवेटिव बनेगा दिस टू वाई अपॉन में x cube, y as it is derivative of this function. तो मैं इसको कुछ एक काम करता हूँ, यहाँ से माइनस कॉमन निकाल लेता हूँ मैं, माइनस कॉमन निकाल लेंगे तो one by x square d y minus के two y upon x cube d x, यहाँ से फिर माइनस कॉमन निकालते हैं एक, ठीक है। तो यहाँ से जब अगर हम माइनस कॉमन निकालेंगे तो हमारे पास two x upon y cube minus के one by y square d x और ये हमारे पास डी वाई, तो माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ये अब हमारे पास first function as it is one by x square derivative of second, तो सेकंड डेरिवेटिव हमारे पास वाई, ठीक है, वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव है। अब plus second function as it is होना चाहिए हमारे पास, second function y as it is है, इसका डेरिवेटिव करेंगे वन बाई एक्स स्क्वायर क्या कितना आता है माइनस के टू बाई एक्स क्यूब, ठीक है जी। तो ये तो हमारे पास बन जाएगा यहाँ से derivative of y upon x square, ठीक है। तो y upon x square derivative हमारे पास ये आएगा, ठीक है जी, ओके, ये हमारे पास है। तो सेम चीज़ यहाँ पे देखनी पड़ेगी हमें, तो सेम चीज़ यहाँ पे देखते हैं, तो ये हमारे पास वन बाई एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे माइनस कॉमन नहीं निकालते, यहाँ पे हमारे पास सेम रखते हैं इसको, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास भी फंक्शन बनेगा नहीं है। One by y square d x minus के two x upon y cube d y. तो देखो first function as it is derivative of x, ठीक है, plus x as it is derivative of this, तो इसका डेरिवेटिव करेंगे वन बाई वाई स्क्वायर का, तो कितना आएगा माइनस के टू बाई वाई क्यूब, तो ये बनेगा हमारे पास derivative of x over y square, ठीक है जी। और यहाँ पे माइनस रहेगा, तो यहाँ माइनस है तो हम क्या करते हैं इसको प्लस बना देते हैं, तो प्लस बनाएंगे तो हमारे पास derivative of x upon y square और ये हमारे पास प्लस के derivative y upon x square is equal to zero, ठीक है जी। हमने क्या किया इसको उस साइड लेके चले गए। तो अब यहाँ पे इंटीग्रेशन करते हैं, on integrating we get, integration करने पे हमें क्या मिलेगा, डी से इंटीग्रेशन कैंसिल आउट, तो x upon y square plus के y upon x square is equal to ये हमारे पास आ जाएगा सी टू, ठीक है जी, ओके। तो इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर थ्री। तो हमारे पास इक्वेशन टू भी आ चुकी है और इक्वेशन हमारे पास थ्री भी आ चुकी है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा हम क्या कर सकते हैं, इसका एलसीएम ले सकते हैं, x square y square LCM आएगा तो ऊपर एक्स क्यूब प्लस के वाई क्यूब बन जाएगा, ठीक है। तो last therefore equation two and three give the equation two and three together give the complete solution. ये हमें क्या देते हैं, कंप्लीट सॉल्यूशन देते हैं, ठीक है जी। चेक करते हैं आंसर शायद मैच हो जाए तो हमारा कोई। क्वेश्चन नंबर सेवन, तो क्वेश्चन सेवन का आंसर एक्स वाई जेड की power one by three C one और सेकंड हमारे पास y upon x square plus के x upon y square is equal to C two, ठीक है। हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर बिल्कुल मैच कर गया। तो अब बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो जल्दी से इसको नोट कीजिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। इन क्वेश्चन के अंदर में बस थोड़ा सोचना पड़ेगा कि हम सॉल्यूशन कैसे बना सकते हैं, या मेंबर्स को पिक कर सकते हैं, या फिर मल्टीप्लाई क्या चूज करें, या तो हमारे पास डेरिवेटिव बने या फिर हमारे पास नीचे डिनोमिनेटर में क्या बन जाए, जीरो बन जाए। इस प्रकार से आपको सोचना थोड़ा सा।
और आपके एग्जाम के अंदर तो क्वेश्चन भी फिक्स है, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं, इतने क्वेश्चन के चीज़ें तो आपको वैसे भी याद हो जाएंगी कि हमने वहाँ पे क्या क्या पुट किया था, ठीक है। तो घबराना नहीं है, बिल्कुल आसान चीज़ है। तो इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। तो d x upon x time y square minus के z square, d y upon y time z square minus के एक्स स्क्वेयर और d z upon z time x square minus के वाई स्क्वेयर, ठीक है। ये हमारे पास क्वेश्चन है। तो इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन। तो अब यहां से देखो हमारे पास मल्टीप्लाई चूज करना आसान काम है, ठीक है, क्योंकि यहां से एक्स स्क्वेयर एक्स बचेगा डी बाई डी एक्स अगर मेंबर पिक करेंगे ये हमारे पास है, लेकिन ये सेम नहीं है जो कैंसिल आउट हो सके, राइट। तो हम क्या करते हैं, choose one by x, one by y, one by z as multipliers. हमने मल्टीप्लायर चूज किए हैं तो ये हमारे पास बनेगा d x upon x time y square minus के z square, d y upon y time z square minus के x square, d z upon z time x square minus के वाई स्क्वेयर, और मल्टीप्लाई हमारे पास one by x d x plus one by y d y plus one by z d z is equal to one by x करेंगे तो एक्स कैंसिल, तो बचेगा हमारे पास वाई स्क्वेयर माइनस के जेड स्क्वेयर, यहाँ से जेड स्क्वेयर माइनस के x square plus x square minus के वाई स्क्वेयर। तो वाई स्क्वेयर से y square cancel, minus z से स्क्वेयर से plus z square minus x square से प्लस एक्स स्क्वेयर। तो ये बनेगा हमारे पास one by x d x plus one by y d y plus one by z d z upon में जीरो, ठीक है जी। तो therefore one by x d x plus one by y d y plus one by z d z is equal to zero. Now integrating we get, integration करेंगे तो हमें क्या मिलेगा यहाँ से, log x plus log y plus log z is equal to log c one. तो log x y z is equal to log c one, तो x y z is equal to c one, इसको नाम देते हैं इक्वेशन नंबर टू का, ठीक है जी। इतना काम हो गया हमारे पास। अब दूसरे केस के लिए चूज, अगर हम इसको एक्स से मल्टीप्लाई कर दें, इसको वाई से कर दें, इसको जेड से कर दें, तो हमारे पास कुछ बनता है। देखते हैं, choose x y z as multipliers.
तो ये हमारे पास बनेगा d x upon x into y square minus के z square d y upon y into z square minus के x square d z upon z into x square minus के y square is equal to, इनके इक्वल में हमारे पास जो फंक्शन है वो मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है, लिखना आपको यहाँ पे है बट स्पेस की वजह से यहाँ पे लिख देता हूँ उसको मैं। तो x d x plus y d y plus के जेड डी जेड, नीचे हमारे पास बनेगा x square y square minus x square z square plus y square z square minus के y square x square plus z square x square minus के z square y square. Check करते हैं यहाँ से हमारे पास नीचे जीरो बनता है कि नहीं बनता। X square y square plus का है, x square y square minus का है, x square z square minus का है, एक्स स्क्वायर जेड स्क्वायर प्लस का है, ये प्लस का है फिर ये माइनस का है, तो नीचे हमारे पास क्या बनता है, जीरो बनता है। तो x d x plus y d y plus z d z upon में zero, therefore x d x plus y d y plus z d z is equal to zero. Now on integrating we get, integration करेंगे तो x square by two y square by two plus z square by two is equal to c two. तो टू टू है यहाँ पे, हम आंसर ये भी छोड़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट ये जो कांस्टेंट है ये भी कांस्टेंट है और ये भी कांस्टेंट है, कांस्टेंट मल्टीप्लाई कांस्टेंट क्या होता है, कांस्टेंट। तो एक्स स्क्वायर प्लस के वाई स्क्वायर प्लस के जेड स्क्वायर, तो इसको नाम देते हैं सी टू, ठीक है जी, सी टू नाम दे दिया हमने इसको भी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये हमारे पास इक्वेशन बन गई थर्ड। तो लास्ट में लाइन लिख देना अब क्या, equation one two and three together form the complete solution. जो इक्वेशन टू है और इक्वेशन थ्री है वो टुगेदर हमें क्या देती है जी, कंप्लीट सॉल्यूशन देती है। जल्दी से नोट कीजिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। इसके बाद हमारे पास question number nine, d x over x into y square plus के z D y over minus के y x square plus z d z over z into x square minus के वाई स्क्वेयर, ठीक है जी, ये हमारे पास है। तो ये क्वेश्चन आप खुद ट्राई करोगे, इसके लिए मैं आपको क्या बताता हूँ, मल्टीप्लाई बता देता हूँ, मल्टीप्लाई क्या चूज करने में यहाँ पे। देखो क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, बार बार ये यही चीज़ लिखनी है। तो फर्स्ट मल्टीप्लाई हम चूज कर लेंगे एक्स, वाई और Z. X Y Z first multiply हमारे पास ये हो गया, ठीक है जी, choose X Y Z as multipliers. तो मल्टीप्लाई चूज कर लेंगे, ये तो हमारे पास क्या बनेगा, एक्स वाई जेड नहीं, हमें यहाँ पे क्या चूज करना पड़ेगा, वाई स्क्वायर माइनस के x square, one by x, one by y, one by z, ठीक है। एक्स नहीं है, हमें डिवाइड करना है यहाँ से, one by x, one by y, one by z. देखो एक्स गायब हो जाएगा तो बचेगा वाई स्क्वायर, ठीक है जी, वाई गायब हो जाएगा तो बचेगा माइनस का एक्स स्क्वायर माइनस का जेड, तो यहाँ पे प्लस का वाई स्क्वायर है, माइनस का वाई स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, माइनस का एक्स स्क्वायर है, प्लस का एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो गया, प्लस का जेड है, माइनस का जेड है, कैंसिल आउट हो गया। तो फर्स्ट केस तो हमारे पास ये हो गया, ठीक है जी। इसके बाद जो दूसरा मल्टीप्लाई हमें चूज करना है वो चूज करना है हमें यहाँ से चूज, दूसरा मल्टीप्लाई क्या चूज करेंगे हम, वन बाई एक्स तो हमने गायब कर दिया है, ठीक है, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, तो एक्स वाई और तीसरा हम क्या चूज करें, देखो चूज किया हमने एक्स वाई चूज किया पहले, तो एक्स मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास बनेगा x square y square plus के x square z, y choose करेंगे यहाँ से तो माइनस के y square x square minus के वाई स्क्वायर जेड, ठीक है जी। X square y square x square y square cancel out हो जाएगा हमारे पास, ठीक है। एक्स स्क्वायर जेड प्लस का एक्स स्क्वायर जेड है, यहाँ पे प्लस का एक्स स्क्वायर जेड है, तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, माइनस का वन, ठीक है। तो हमने क्या चूज कर लिए, मल्टीप्लाई चूज कर लिए। पहले दो को पुट करके चेक कर लो, तीसरा अपने आप निकल जाएगा, ठीक है। हमने मल्टीप्लाई चूज कर लिए हैं, आपको दो मल्टीप्लाई चूज करने हैं और क्वेश्चन को प्रोसीड कर देना आगे, ठीक है। ये काम आप कर लोगे, बिल्कुल आसान चीज़ है। एक तो ट्राई करो, मल्टीप्लाई मैंने आपको बता दिए है, बस ये अप्लाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की, दैट इज लास्ट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर टेन हमारे पास d x upon y plus z, d y upon z plus x और d z upon x plus y, ठीक है। ये क्वेश्चन हमारे पास है जी।
तो सबसे पहले इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन। ये हमारे पास इक्वेशन नंबर वन हो गई है। तो इसको सोल्व करने के लिए हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे, तो इसके लिए देखो अगर हम दो मल्टीप्लायर चूज करते हैं तो यहाँ पे हमारे पास z आता है, लेकिन z का हमारे पास यहाँ पे काम नहीं है, ठीक है। ये चूज करते हैं तो यहाँ पे हमारे पास x आता है, तो भी हमारे पास कोई काम नहीं है। तो हमें यहाँ से भैया मल्टीप्लायर ही चूज करने पड़ेंगे, ठीक है। मल्टीप्लायर चूज करने पड़ेंगे, तो मल्टीप्लायर के लिए हम क्या करते हैं, choose one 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 as multipliers. तो वन वन मल्टीप्लायर चूज कर लेते हैं, तो उससे क्या होगा देखते हैं, y plus z d y upon z plus x d z upon x plus y is equal to d x plus d y plus d z upon में y प्लस एक्स प्लस के z प्लस एक्स प्लस के x प्लस वाई। एक सेकेंड एक second, y plus z, z plus x, x plus y, y plus z आएगा सर यहाँ पे, ठीक है, मुझे तीन लग गए थे वहां पे। तो अब देखो यहाँ से हमारे पास क्या बनेगा, d x plus d y plus के डी जेड। क्या ये सभी टू टाइम है, टू टाइम लिख दो इसको, x plus y plus z, इनको ऐड करेंगे, दो तो हमारे पास x है, दो y है, दो z है, दो हमने कॉमन निकाल दिया। अब देखो नीचे फंक्शन है, ऊपर उनका डेरिवेटिव है हमारे पास, हाँ जी डेरिवेटिव है, तो वन बाई टू हमारे पास ये बचेगा यहाँ से, ठीक है जी। तो ये चीज़ हमारे पास जीरो तो नहीं बनी, तो यहाँ से हम कुछ ले सकते हैं कुछ और, d z upon two x plus x plus y, नहीं, नीचे अगर हमारे पास जीरो बनता तो हम सिर्फ इसी को सोल्व आउट कर सकते थे, ठीक है। नीचे अगर हमारे पास जीरो बनता तो हम इसी को सोल्व आउट कर सकते थे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी। अब नीचे हमारे पास जीरो नहीं बना है तो हम यहाँ से कोई एक चूज करना पड़ेगा, कोई चूज करते हैं, मान लीजिए हमने G d z upon x plus y choose कर लिया यहाँ से, d z upon x plus y, तो फिर एक्स प्लस वाई का मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, तो ये हमारे पास मल्टीप्लायर काम नहीं देंगे, ठीक है। तो ये मल्टीप्लायर काम नहीं देंगे, तो मल्टीप्लायर हम कुछ और चूज कर लेते हैं। अगर ये काम नहीं देते हैं कोई बात नहीं, हमारे पास और भी चूज करने के, क्या हम ये चूज कर सकते हैं, one one zero, one one zero करेंगे तो लास्ट वाला जीरो हो जाएगा हमारे पास, और ये वन माइनस वन जीरो, ठीक है। तो देखो y plus z minus z minus x, z हमें हटाना है, z हटा देंगे, तो डी एक्स प्लस के डी वाई अपॉन ये हमारे पास बन जाएगा, यहाँ से z से z कैंसिल आउट हो गया, तो ये बचेगा हमारे पास y माइनस के x।
ठीक है, ओके जी, ये हमारे पास काम हो गया एक का, डी एक्स प्लस के d y upon y minus के एक्स। ओके, एक मल्टीप्लाई हमने चूज ये कर लिया, राइट, एंड एक चूज कर लेते हैं कोई सा और, यहाँ से एक्स को गायब कर दें तो zero comma one minus के one, choose one minus zero and and zero comma one minus one as multipliers, हम ऐसे चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या बनेगा, हमने क्या क्या माइनस किया है तो ये माइनस आएगा, तो ये भी हमारे पास माइनस था क्योंकि मल्टीप्लाई माइनस था। तो ये हमारे पास क्या बनेगा, डी वाई माइनस के डी जेड अपॉन में z plus x plus minus x minus के वाई, तो डी वाई माइनस के d z upon z minus के वाई, ठीक है। ये काम हमारे पास हो गया। ओके, हम यहाँ मल्टीप्लाई जीरो हम इसको भी बना सकते हैं, इस वाले को, ठीक है जी। यहाँ वन माइनस वन कर देंगे, इसको जीरो बना देंगे तो भी हमारे पास क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। और जो हमने पहले दिखाया था करके वन वन वन, वो भी क्या एक मल्टीप्लायर है, ठीक है। तो हमें साथ में दो मल्टीप्लायर चूज करने पड़ेंगे फिर, तो उसको भी ले लेंगे, इसको ले लेंगे, तो भी हमारा आंसर आएगा, ठीक है। तो अब यहाँ से कुछ दिख रहा मुझे, ये y माइनस एक्स है और ये x माइनस के वाई है, तो नीचे से माइनस कॉमन निकाल दूं, dx माइनस के dy upon x minus y, dy minus के dz upon y minus z, नीचे से माइनस कॉमन निकाल दिया, ठीक है। तो देयरफॉर माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, तो dx माइनस के dy upon x minus y is equal to dy minus dz upon y minus z, ठीक है जी। Now integrating we get, integrating करने पे हमें क्या मिलेगा, यहाँ से नीचे फंक्शन है ऊपर डेरिवेटिव है, ठीक है जी, नीचे फंक्शन है ऊपर डेरिवेटिव है, तो हमारे पास क्या बनेगा ये log x minus y is equal to log y minus z plus के log c1, ठीक है। तो ये हमारे पास बनेगा यहाँ से x minus y is equal to y minus z log, ये भी log हमारे पास और c1, तो x minus y is equal to y minus z c one, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास एक सोल्यूशन इसका आ जाएगा। ओके, एक सोल्यूशन हमारे पास इसका आ चुका है, तो चेक करते हैं हमारे पास सोल्यूशन है कोई मैच करता हो तो, ठीक है। तो x माइनस के y c one y minus z, तो एक सोल्यूशन हमारे पास आ चुका है इसका। ओके जी, ठीक है।
तो ये हमारे पास इक्वेशन नंबर टू हो जाएगी। अब हमें दूसरा सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा इसका, राइट। अब दूसरा सॉल्यूशन निकालना है तो उसके लिए हम क्या करें, यहाँ पे हमें कोई और मल्टीप्लायर चूज करना पड़ेगा ऐसे ही, ठीक है। करते हैं चूज मल्टीप्लायर्स, दो मल्टीप्लायर हमने यहाँ पे चूज किए थे एक साथ, तो हमारे पास ये आंसर आ गया, ठीक है। अब दो मल्टीप्लायर और चूज करने में यहाँ से, ताकि हमारे पास एक आंसर और आ जाए, ठीक है। जो हमने मल्टीप्लायर पहले चूज किया था उसको चूज कर लें और साथ में अब बीच वाले को जीरो बना देते हैं, क्या जाता है, ठीक है। नाउ चूज, बीच वाले को जीरो बनाएंगे तो हमारे पास क्या बनेगा, ये dx माइनस के dz ये कर दें, क्योंकि यहाँ से हमारे पास y से y कैंसिल आउट हो जाएगा, तो वन जीरो माइनस के one and one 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 as multipliers, ये मल्टीप्लायर हम चूज करेंगे यहाँ पे, तो हमारे पास dx upon y plus z is equal to dy upon z plus x is equal to dz upon x plus y is equal to one zero minus one, तो dx माइनस के dz अपॉन, इसमें से इसको माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या बनेगा, ये y से y कैंसिल, z माइनस के y, सॉरी z माइनस के x, ठीक है, इज इक्वल टू, अब हमने तीनों को ऐड करना है तो dx प्लस के dy प्लस के dz अपॉन में हमने जब इनको ऐड किया था तो हमारे पास टू बार आया था x प्लस वाई प्लस के z, ठीक है जी, तो हमने बाहर निकाला था टू एक्स प्लस के टू वाई प्लस टू जेड था। तो अब लास्ट टू फ्रैक्शन को लेकर चलते हैं, देयरफॉर डी एक्स माइनस के डी जेड अपॉन, यहाँ से माइनस कॉमन निकाल देते हैं तो ये बनेगा x माइनस के z is equal to one by two d x plus के डी वाई प्लस के डी जेड अपॉन में एक्स प्लस वाई प्लस के जेड, ये हमारे पास है, ठीक है। Now integrating and we get, ये इसको लिख देता हूँ, ऑन इंटीग्रेटिंग वी गेट, इंटीग्रेशन करेंगे तो हमें यहाँ से क्या मिलेगा, ये तो मिल जाएगा हमें माइनस के log x माइनस जेड, ठीक है, minus log x minus z is equal to one by two log x plus y plus के जेड, और एक सी वन सी टू और चाहिए हमें log वाला, तो उसको कहाँ अप्लाई करते हैं, चलो उसको यहाँ पर अप्लाई कर देता हूँ मैं, log सी टू, ठीक है। आप यहाँ अप्लाई करो, यहाँ अप्लाई करो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो ये बनेगा हमारे पास सी टू माइनस के दिस, तो log सी टू अपॉन में x minus z log की प्रॉपर्टी, log m minus के log n क्या होता है, log m by n is equal to जो है वन बाई टू है इसको ऊपर ले जाऊं, log x plus के y plus z power one by two, हाँ जी वन बाई टू हमारे पास यहाँ पे हो जाएगा। अदरवाइज मैं इसको यहाँ पे स्क्वायर भी कर सकता हूँ, ठीक है। जो वन बाई टू है इस टू को मैं क्या करूँ, यहाँ मल्टीप्लाई कर देता हूँ इस साइड, राइट। अगर मैं इसको इस साइड लेके आता हूँ तो देखो हमारे पास क्या बनेगा, हमारे पास जो आंसर आएगा ये भी आंसर करेक्ट है। बट मैं एक फॉर्म और बताता हूँ आपको। अगर मैं वन बाई टू है, टू है तो टू को मैं यहाँ ले आऊँ तो अब टू कहाँ जाएगा जी, स्क्वायर में जाएगा, ठीक है। तो अब स्क्वायर में जाएगा तो हमारे पास क्या बन जाएगा, लॉग सी टू का स्क्वायर अगेन एक कॉन्स्टेंट है, ठीक है जी, एक्स माइनस के जेड का स्क्वायर, तो स्क्वायर था तो कंप्लीट का स्क्वायर हो गया, is equal to log of x plus के वाई प्लस के जेड। तो लॉग अप्लाई करेंगे, यहाँ हटाएंगे तो क्या आएगा हमारे पास c two upon x minus z का square is equal to x plus के वाई प्लस जेड। और मैं इसको और अच्छे से लिखना चाहूँ तो हमारे पास c two is equal to x plus के y plus z into x minus z का होल स्क्वायर, ठीक है। हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, हाँ जी। तो ये हो गई हमारे पास equation number three, x c two is equal to x plus y plus z into x minus z का स्क्वायर, ठीक है। आप इसका आंसर ऐसे भी लिख सकते हो, और जो हम यहाँ पे कर रहे थे ये वन बाई टू आ जाएगा और फिर यहाँ पे एक्स माइनस जेड हो जाएगा इंटू में, तो आप इसका आंसर वो भी लिख सकते हो, ठीक है। तो लिख देता हूँ यहाँ पे therefore equation two and three together form the complete solution, ठीक है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग टाइप का था, तो हमने यहाँ पे क्या किया, दो दो मल्टीप्लायर्स को एक साथ चूज करना पड़ा, ठीक है, क्योंकि ना तो हम यहाँ से कोई पिक कर सकते हैं, ना हम यहाँ से कोई पिक कर सकते थे स्पेशल, ठीक है। और हमारे पास जीरो भी नहीं बन रहा था, कुछ भी करो तो जीरो तो बन ही नहीं रहा हमारे पास, ठीक है। वन माइनस वन करो यानी जीरो जीरो मल्टीप्लाई करेंगे तो ही जीरो बनेगा, तब हमारे पास कोई सोल्यूशन नहीं आएगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पे इस टाइप से करना पड़ा, ठीक है जी। तो यहाँ पे हमारी एक्सरसाइज 7.2 कंप्लीट होती है। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज हमारे पास 7.3 वो करेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। Bye bye, take care, see you, thank you for watching.